आज हम लोग Average पर बात करने जा रहे हैं, औसत, हाई लेवल क्वेश्चन। लेकिन Average का जो डेफिनेशन मैंने दिया है, उस डेफिनेशन को समझते ही, पढ़ते ही, सामने रखते ही क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। इसका शेप जो है ना Caselet टाइप का है। आजकल क्या हो रहा है mains exams में खास करके एक इंफॉर्मेशन दे दिया जाता है, उस इंफॉर्मेशन से कुछ कंक्लूजन आप ड्रॉ करते हैं और उस कंक्लूजन को ड्रॉ करने के बाद उस पर क्वेश्चंस होते हैं, उनमें एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशंस और क्वेश्चंस होते हैं। बहुत सुंदर क्वेश्चन है, मजा आएगा। लेकिन Average का डेफिनेशन आपको याद रहे, और Average का डेफिनेशन क्या है? If all the items are distributed equally, how much each will get? That each equal value is said to be average. यदि सारे मानों को बराबर बराबर बांटा जाए तो प्रत्येक मान कितना कितना हो जाएगा, इस प्रत्येक बराबर मान को ही औसत कहते हैं। Maths दिखता है, इस डेफिनेशन में आपको मैथमेटिक्स दिखाई देगा। इंग्लिश हिंदी दोनों में है। आइए मैं बढ़िया से एक्सप्लेन करता हूं, बहुत मजा आने वाला है। रेडी? सबसे पहले देखिए इंफॉर्मेशन हैं। इंफॉर्मेशन से क्या कंक्लूजन ड्रॉ होते हैं? तो क्वेश्चन नंबर 1 एंड 2 के लिए डायरेक्शंस हैं। A family has 11 members, A B C D E F G H I J and K, ये 11 मेंबर्स हैं, ठीक है। The age of one of the members A is 4 years younger than the age of B who is 28 years old. रुकिए रुकिए रुकिए, आगे बढ़ने के पहले एक बात समझिए। B का एज 28 इयर्स है, इंफॉर्मेशन है, और A 4 years junior है, यानी कि 24 है। दोनों का Average क्या हुआ? 26। समझिए पहले A and B के एज का Average क्या हुआ? 4 इयर्स जूनियर है, 2 लेस कर देंगे, 28 से 2 लेस, 26, 26। हमको एक्चुअल एज भी मालूम है कि ए का 24 इयर्स है और बी का 28 इयर्स है, उनका Average भी मालूम है 26 इयर्स है। क्या लेंगे आगे देखते हैं क्या इंफॉर्मेशन है, लेकिन ये एक इंफॉर्मेशन है जिसको लेकर के हम आगे चलेंगे। चलिए आइए देखते हैं। इसके बाद है when the ages of these two members are excluded. अच्छा 11 मेंबर्स है ना, इसमें 2 को हटा देते हैं। The average age of the remaining members, यानी 9 members of the family becomes 2 years less than the average age when all the members are included. देखिए एक बात बताइए मुझे, पहले जो भी Average है 11 का, 2 के हटने के बाद Average 2 से लेस होता है बाकी 9 का, यानी इन दोनों का ओवरऑल Average से ज्यादा है। देखिए हम कैसे बनाना चाहेंगे इसको, जो इंफॉर्मेशन है उससे क्या निकलता है। देखिए सबसे पहली बात यह है।
कि ये हमने लिया, देखिए क्या इंफॉर्मेशन है वो देखिए। इंफॉर्मेशन है कि ए एंड बी का जो Average है, तो ए एंड बी का Average 26 मानते हैं। ए एंड बी का Average जो है वो 26 इयर्स है, दिया हुआ है ए एंड बी का, और ये ज्यादा है ओवरऑल Average के, ये ज्यादा है ओवरऑल Average के। तो देखिए जरा, पहले जो Average था उससे इन 9 लोगों का जो Average है वो कम होता है। मैप जरा समझिए, ये ए एंड बी है, इनके Average की बात करते हैं। Average कितना है? 26 इयर्स Average. जल्दी बताइए ए एंड बी का ओवरऑल Average 9 11 का इतना है और 9 पर्सन्स यहां है, 2 पर्सन्स यहां है, इनसे 2 लेस है, 2 लेस है, ये क्वेश्चन में कहा गया है। तो ये 2 इंटू 9 यानी कि 18 का गड्ढा, तो 18 का डंडा यानी कि ये 9 9 का डंडा, यानी Average कितना आया? 17 इयर्स। Average 17 इयर्स। जल्दी बताइए, जो इंफॉर्मेशन दिए हैं जिन पर की क्वेश्चन होंगे उनमें हमने क्या-क्या देखा कि 11 मेंबर्स का जो Average है वो 17 इयर्स है, यानी कि देखिए 11 मेंबर्स जो हैं, 11 मेंबर्स, इनका जो Average है वो क्या है? 17 इयर्स। ये इंफॉर्मेशन हमें मिले। अगर हम सम की बात करेंगे तो वो 11 इंटू 17 इयर्स यानी कि 187 इयर्स होगा। ये इंफॉर्मेशन हैं जिनको लेकर के हमें आगे बढ़ना है। ए का एज हमें मालूम है कि 24 इयर्स है, बी का एज 28 इयर्स है, और Average जो है ए एंड बी वो क्या है? 26 इयर्स है। ये इंफॉर्मेशन हमें पता है, इन्हीं इंफॉर्मेशन को लेकर के हमें आगे बढ़ना है। चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की ओर। ठीक है, चलें क्वेश्चन नंबर 1 की ओर चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या है।
If it is given, not given, if it is given, जो गिवन है वो तो हमने देख लिया, यदि दिया हुआ होता that the age of A is 4 years more than the age of B, रुकिए रुकिए रुकिए, दिया तो हुआ था कि A is 4 years junior to B, B का एज 28 इयर्स और 4 साल एक कम था। इस क्वेश्चन में कि यदि ए का एज 4 साल ज्यादा होता, क्वेश्चन में कह रहा है कि अगर ऐसा होता, whereas the age of B remains the same, 28 years, and the average age of the remaining members of the family becomes 2 years less than the average age when all the members are included. यानी ये कंडीशन वही है, सब कुछ वही है, बस ए का एज 4 साल कम ना हो के 4 साल ज्यादा होता, ये चेंज करना है। What is the difference between the original average and the new average? मतलब पहले जो हमने average निकाला 17, जबकि ए 4 साल जूनियर है, और अभी कहा गया है कि ए अगर 4 साल सीनियर है तो जो average आएगा, दोनों average का डिफरेंस क्या होगा, यही सवाल है, जल्दी बताइए। आइए ठीक उसी तरह से बात करते हैं। जहां तक ए एंड बी का सवाल है, 4 इयर्स मोर है तो average 2 इयर्स मोर हुआ 30 इयर्स। बी का 28 इयर्स है, ए 4 इयर्स मोर है, 32 है, average 30 है। हमें तो average से मतलब है, जस्ट प्लस 2, 28 प्लस 2, 30 इयर्स। ए एंड बी के एज का average, average कितना है, 30 इयर्स। देखिए जरा यहां बात करते हैं, ठीक उसी तरह से बात करते हैं। देखिए ए एंड बी के एज का average है 30 इयर्स, तो चलिए ए एंड बी के एज का average जो है वो ए एंड बी, ये जो दो व्यक्ति हैं इनका average है 30 इयर्स। ठीक है, क्लियर। अब, अब, अब बाकी जो चीजें हैं वो ऐसे ही है। And the average age of the remaining members यानी 9 members is 2 years less than the all average, all persons taken together. इसका मतलब ये हुआ कि हम बात करें, ये जो आता है ऐसे और, और, और ये जो 9 पर्सन्स हैं, देखिए ये जो 9 पर्सन्स हैं इसमें 2 का गैप है, इसका मतलब 2 इंटू 9 18 का डिफरेंस, 18 का गड्ढा तो 18 का डंडा, यानी 9 9 9 9 9 9 9, यानी 21 इयर्स। जल्दी बताइए, ये average है। 11 का जो average है वो 21 इयर्स है। न्यू average Average 21 years. Question क्या था? Difference, difference new and old में difference is equal to 21 minus 17, that means कि 4 इयर्स। जल्दी बताइए, समझ में आया? ये न्यू Average और ये ओल्ड Average, क्लियर? समझ में आ रहा है? आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन। ये टू क्वेश्चंस इस पर हैं। अच्छा, यहां हमने सॉल्व कर लिया two questions. The average of the average of C D and E is 12 years, ठीक है, के तक थे उसमें से 3 का 12 इयर्स है। And the average age of F, G छूट गया ना ई के बाद, चलिए F H I J and K is 14 years. Find the age of G, यानी कहने का मतलब 3 एंड 5 8, और ए बी का तो जानते हैं शुरू से 10, और जी का पूछा है 11। मतलब कुछ ऐसे बनाएंगे, देखिए ऐसे बनाएंगे, ऐसे बनाएंगे। मैं मैप बताता हूं। सबसे पहली बात यह है कि इनका ले लेते हैं मैप बढ़िया से, इसमें आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले 3 पर्सन्स हैं, इनका Average एज 12 इयर्स है। चलिए Average एज 12 इयर्स है, 3 पर्सन्स हैं, इनका Average एज 12 इयर्स है। 3 पर्सन्स मतलब लिखा हुआ है सी डी एंड ई, मतलब 3 पर्सन्स हैं, इनका Average एज 12 इयर्स है। इसके बाद 5 पर्सन्स हैं, उनका Average एज 14 इयर्स है। ये 5 पर्सन्स हैं, 5 पर्सन्स के नाम एफ एच आई जे के। इन 5 पर्सन्स का जो Average है वो 14 इयर्स है। जी का पूछा है और ए बी का हमें पता है, तो ए बी का हम जानते हैं 26 इयर्स, ए बी का जानते हैं 26 इयर्स, ठीक है। ए बी का हम जानते हैं, ए और बी का 26 इयर्स, और जी का हमें निकालना है, तो हम ऐसा करते हैं कि जी का हमें निकालना है, यहाँ पर ये 2 पर्सन, 5 पर्सन और 1 पर्सन, देखिए ये ना 11 है, 3 5 8 2 10 एंड 1 11। इसका कितना है ये हमें मालूम नहीं है, इसको हम लोग ऐसे बढ़ा देते हैं, पता नहीं कितना है, ये हमें नहीं पता है। लेकिन एक बात है कि हमें ये मालूम है, देखिए हमें ये मालूम है कि इनका जो ओवरऑल Average है वो 17 इयर्स है। जल्दी बताइए, जो कि इंफॉर्मेशन शुरू में ही दिया हुआ है, ये 17 इयर्स है average. Map clear? Map clear? Last question है, देखिए गड्ढा कितने का है, जरा देखिए गड्ढा, गड्ढा है 17 से माइनस फाइव इंटू थ्री, यानी कि माइनस फिफ्टीन का गड्ढा। 17 से 3 माइनस थ्री इंटू फाइव यानी कि 15 का गड्ढा। और डंडा कितने का है देखिए 17 है ना, 17 से ऊपर 9, तो प्लस 9 इंटू टू यानी 18 का डंडा। तो ये वाला क्या होगा ये बताइए, ये वाला क्या होगा, ये वाला क्या होगा? ये मान लीजिए x है यहां से यहां तक, तो हम जानते हैं कि डंडा बराबर गड्ढा, डंडा बराबर गड्ढा, 15 plus 15 is equal to 18 plus x, इसका मतलब x is equal to 12, यानी ये वैल्यू आया 12, ये वैल्यू है 17, तो ये वैल्यू क्या है 12 प्लस 17 यानी कि 29 इयर्स। आंसर बताइए, समझ में आया? यही दो क्वेश्चन थे, इसी तरह से क्वेश्चंस आते हैं mains exams में चैप्टर को Caselet के रूप में लिखते हुए। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने इस सेशन को एंजॉय किया होगा। All the best, bye.